Hello to all students, myself ABHILASHA CHOUDHARY. हम बॉटनी में सिंपल परमानेंट टिश्यू पढ़ रहे थे और उसमें जो थर्ड पेरेन्काइमा पढ़ लिया हमने, कोलेनकाइमा पढ़ लिया है और उसके बाद नंबर है sclerenchyma, जिसको हिंदी में दृढ़ोत्तक कहा जाता है और दृढ़ उत्तक है। दृढ़ उत्तक का अर्थ ये है कि ये जो sclerenchyma है, कोलेनकाइमा और पेरेन्काइमा जीवित उत्तक है, जिनमें न्यूक्लियस पाया जाता है, जिनकी सारी मेटाबॉलिक क्रियाएँ सुचारू रूप से जारी रहती है। लेकिन जो sclerenchyma टिश्यू है उसमें यह इन दोनों से ज़्यादा विभेदित है और इतना विभेदित हो जाता है <clears throat> कि एक तो इसमें न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, मृत उत्तक है, सिर्फ जो सेकेंडरी वॉल है या जो वॉल सिस्टम है वो ही इसमें पाया जाता है। ओके, तो ये सबसे बड़ा एक पॉइंट है। उसके बाद इसमें वैरायटी बहुत है, काफ़ी जगह ये पाया जाता है, क्या-क्या काम है इसके ये सब हम देखेंगे इसमें। Sclerenchyma tissue can be defined as one of the type of ground or simple permanent tissue that constitute both primary and stiff secondary wall. तो इसमें सेकेंडरी वॉल भी है। ओके, अभी तक हमने जो दोनों टिश्यू पढ़े हैं उसमें सेकेंडरी वॉल डेवलप नहीं होती है इतनी, और इसमें सेकेंडरी वॉल काफ़ी हाईली डेवलप हो जाती है और उसके बाद जो उसके अंदर का जो प्रोटोप्लाज्म या साइटोप्लाज्म है वो सारा ख़त्म हो जाता है। These are the generally rigid woody cell with a compact arrangement, काफ़ी सघन रूप से व्यवस्थित होती हैं। Sclerenchyma has a characteristic feature where it function to promote cell strength और conduction instead of being a dead cell. अब डेड सेल होकर इसका काम ख़त्म नहीं होता है, काम इसका स्टार्ट होता है डेड सेल होने के बाद, जहाँ इसका काम है एक तो स्ट्रेंथ बढ़ाना, मजबूत करना, और दूसरा है कंडक्शन। जो जाइलम में हम देखते हैं वेसल्स और ट्रैकिड्स, ये सब डेड सेल हैं लेकिन काम कंडक्शन का करती हैं। डेड सेल है इसीलिए पानी का ट्रांसपोर्ट कर पाती है। On the secondary development of plant, the sclerenchyma attain maturity and become a dead cell. यह पूरी तरह विभेदित होकर डेड सेल इस तरह से बनती है कि वो किसी काम को करती है ड्यू टू लिग्निन डिपोजिशन। ये आपको ध्यान रखना है कि पहला जो था पेरेन्काइमा, उसमें किसी प्रकार का डिपोजिशन नहीं है, कुछ भी जमा नहीं है। दूसरे में पेक्टिन जो हमने कहा था, और तीसरे में लिग्निन का डिपोजिशन पाया जाता है that restricts the exchange of water and gas resulting in degeneration of inner protoplasm. Okay, तो अंदर का जो प्रोटोप्लाज्म है वो नष्ट हो जाता है क्योंकि बाहर से किसी भी प्रकार का लिग्निन की वजह से, अ, गैसियस या फिर वाटर का कोई भी ट्रांसपोर्टेशन नहीं होता है। तो इस तरह से यह एक, अ, इस तरह से मॉडिफाइड किया जाता है कि डेड सेल हो जाए। उसके बाद it is a dead simple permanent ground tissue. The function of sclerenchyma is similar to the collenchyma tissue. वैसे ही मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रदान करना, यांत्रिक, अ, शक्ति is giving mechanical support and tensile strength, tensile तन्य क्षमता में वृद्धि करना, ब्रेक नहीं हो जाए। Sclerenchyma cells function as skeleton, जैसे हमारे अंदर हड्डियाँ हैं उसी तरह से ये एक, एक स्केलेटन बनाता है। और plant system that contribute rigidity to withstand against various ecological stresses, जो कि, अ, बहुत सारे जो इकोलॉजिकल स्ट्रेस होते हैं उनके अगेंस्ट, अ, रिजिडिटी, दृढ़ता प्रदान करता है। During the initial growth cycle of plant the sclerenchyma persist as a living cell. Initially ये लिविंग सेल होता है, फाउंड एज ए स्पाइरल और रिंग पैटर्न। तो पहले पहले तो यह इसमें डिपोजिशन स्पाइरल और रिंग पैटर्न्स में होता है। On the plant maturation the sclerenchyma cell become dead by the accumulation of lignin that make the cell harder and impervious to the exchange of water, solute gases between the environment and inner protoplasm. इस चीज़ का यही मतलब है कि पहले लिविंग होती है, उसके बाद जैसे जैसे लिग्निन का डिपोजिशन शुरू होता है वैसे वैसे उस सेल के अंदर, जैसे ये सेल है और यहाँ पर जब लिग्निन डिपोजिट होना शुरू हो जाता है तो इस sclerenchyma सेल में अंदर बाहर कुछ नहीं जा पाता और ये धीरे-धीरे ये जो अंदर का प्रोटोप्लास्ट में है वो ख़त्म होने लग जाता है और रह क्या जाता है, सिर्फ सेल वॉल, ओके, खाली सेल रह जाती है। Sclerenchyma refer as a dead tissue because of its dead, degenerated और फंक्शनलेस इनर प्रोटोप्लास्ट। अंदर कुछ प्रोटोप्लास्ट का कोई फंक्शन नहीं है, डीजनरेट हो गया, ख़त्म हो गया है, इसलिए डेड टिश्यू कहते हैं। Mechanical and conductive sclerenchyma tissue are two common type based on the function of sclerenchyma. तो, अ, या तो ये कोशिकाएँ हेल्प करती है यांत्रिक उसको देने की, सपोर्ट करने की, उत्तक को टूटने से बचाने की, या फिर दूसरा काम है कंडक्शन का। तो दो तरह के इसके मेन काम है, मैकेनिकल और कंडक्टिव। या तो चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करना जैसे जाइलम में पाया जाता है, और मैकेनिकल यानी कहीं कहीं पर ये सिर्फ एक स्केलेटन टाइप मजबूती प्रदान करने के लिए पाई जाती हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टिश्यूज़ में जगह जगह। Fibre, sclereids, tracheary elements are three common type based on the morphology of sclerenchyma tissue. अब इसमें भी तीन टाइप की कोशिकाएं पाई जाती हैं। ऐसा नहीं है कि तीनों मिलकर कोई काम कर रही हैं। हम जब कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू पढ़ेंगे तब हम जाइलम में देखेंगे कि चार टाइप की कोशिकाएं मिलकर एक काम कर रही है वाटर कंडक्शन का। यहाँ वो चीज़ नहीं है, यहाँ सिर्फ फाइबर्स हैं तो फाइबर्स एक ही काम कर रहे हैं, स्क्लेरिट्स पाई जाती हैं तो वो एक ही काम कर रही है। ओके, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि यहाँ तीन टाइप की कोशिका, कोशिकाओं की संरचना अलग-अलग है, अलग-अलग जगह पाई जाती है, काम एक ही करती है। उसके बाद देखिए इसमें एक ये डायग्राम जो मैंने लिया है, बेस्ड ऑन फंक्शन, फंक्शन के आधार पर दो काम है इसके, मैकेनिकल एंड कंडक्टिव। दूसरा, अगर आप इस तरह से डायग्राम बनाते हैं तो नंबर देना काफ़ी आसान हो जाता है चेकर के लिए, क्योंकि जब कॉपी चेक की जाती है तो वो आपकी एक एक लाइन को नहीं पढ़ते हैं, जैसा मैं समझती हूँ। ओके, तो आप अगर उनको डायग्राम से समझाने का प्रयास करें तो आपको बेटर रिजल्ट और बेटर मार्क्स पड़ते हैं, मिलते हैं। ओके, तो हमेशा ध्यान रखिए कि बायोलॉजी में, बॉटनी जूलॉजी दोनों में सबसे पहले डायग्राम बनाने की कोशिश कीजिए। आप जितने पॉइंट्स हैं, जितना भी आप लिखना चाहते हैं उनको पॉइंट से लिखने की कोशिश कीजिए, जो इम्पोर्टेंट हैं उनको अंडरलाइन करें, तब तो आपको मिलेंगे नंबर। उसके बाद अगर आप एक ही पैराग्राफ में सब मिक्स करके लिख देते हैं और आपके हिसाब से आपने सब कुछ लिख लिया है, उसके बावजूद आपके मार्क्स नहीं आ पाते हैं। ओके, अगर आप इस तरह से लिखते हो, डायग्राम बनाते हो और उसको थोड़ा एम्फसाइज करने की कोशिश करते हो, दिखाने की कोशिश करते हो, तो मार्क्स आसानी से मिलते हैं।
तो बेस्ड ऑन मॉर्फोलॉजी देखिए मैकेनिकल जो है जो शक्ति देता है पौधे को स्ट्रेंथ बढ़ाता है, मजबूती बढ़ाता है, उसमें तो दो तरह की कोशिकाएँ हैं स्क्लेरिड्स एंड फाइबर्स ये हमने ट्वेल्थ में भी पढ़ा है। उसके बाद <clears throat> यहाँ जो नई चीज़ है कंडक्टिव भी आपको साथ में इंक्लूड करना है, क्योंकि जो ये ट्रैकरी एलिमेंट होता है vessels and tracheids in xylem ये भी डेड टिश्यू है और स्क्लेरेनकाइमेस कोशिकाएँ पाई जाती हैं। ओके तो इस तरह से। तो जो टिश्यू है fibres and sclereids fibres sclereids एक इलोंगेटेड होती है। देखिए इसमें जैसे इलोंगेटेड बताया है, इसकी जो अंदर ल्यूमन है वो काफ़ी संकरी पाई जाती है। फाइबर्स में इस प्रकार की लंबी लंबी कोशिकाएँ पाई जाती हैं। और दूसरा है स्क्लेरिड्स जो गोल टाइप होती है, उसके अंदर जो है ल्यूमन ज़्यादा बड़ी होती है। और ये कोशिकाएँ कहीं कहीं फ्रूट्स में या आप जैसे देखते हैं, चीकू है और पाइनएप्पल और क्या कहते हैं कि जो कोशिकाएँ हैं उसमें इस तरह की कोशिकाएँ ज़्यादा पाई जाती हैं।